पलायन एक ऐसी समस्या है जिसके कारण वहाँ की संस्कृति और सभ्यता खतरे में आ जाती है और इस समस्या से देश के कई राज्य जूझ रहे हैं। आज हम बात करने वाले हैं उत्तराखंड के बारे में, जहां पहाड़ों से लोगों के पलायन से वहां की संस्कृति और सभ्यता खतरे में है। साथ ही बात करेंगे ये पलायन आखिर हुआ क्यों और इसका जिम्मेदार कौन है, इसको कैसे रोका जा सकता है। तो इन सभी जानकारियों के लिए वीडियो में अंत तक बने रहें और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही अगर आपका कोई सुझाव हो जो पलायन को रोकने में सहायक हो तो मुझे कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं। तो आइए जानते हैं उत्तराखंड से पलायन के कारण क्या हैं। उत्तराखंड के पहाड़ों पर छोटे छोटे गांव हैं जो कई जिलों में बटे हैं। कृषि लोगों के आजीविका का मुख्य साधन है। यहाँ रहने वाले लोग बेहद मेहनती और ईमानदार हैं और बहुत सरल स्वभाव के हैं। लोग इतने सीधे हैं कि यहाँ आपको पुलिस स्टेशन नहीं मिलेंगे, मतलब कानून व्यवस्था जैसी कोई समस्या नहीं है। यहाँ के लोगों के लिए उनका सम्मान ही सबसे बड़ी पूंजी है। कानून व्यवस्था की जिम्मेदारी राज्य सरकार द्वारा नियुक्त किए गए पटवारी पर होती है। पटवारी एक तरह का अकाउंटेंट होता है जो कि ज़मीन के रिकॉर्ड का लेखा जोखा रखता है। जब उत्तराखंड में सब कुछ इतना अच्छा है तो वहाँ के लोग पलायन क्यों कर रहे हैं, आखिर क्या कारण है? सरकारों ने वहाँ की समस्याओं पर ध्यान नहीं दिया। पानी, सड़क, स्कूल, अस्पताल, रोजगार आदि बुनियादी सुविधाओं से आज भी पहाड़ वंचित हैं। हालांकि अब सरकार तेज़ी से सड़कों का निर्माण कर रही है, पर अब लोग गांव से पलायन कर चुके हैं। पीने के पानी की समस्या लगभग हर गांव में है और वहाँ की सरकारों ने आज तक इसके लिए कोई रोड मैप तैयार नहीं किया है। पीने की पानी की व्यवस्था करने में ही यहाँ के लोगों का काफ़ी ज़्यादा समय चला जाता है। सड़क का ना होना दूसरा कारण है। लोगों को कई कई किलोमीटर तक पैदल चलना पड़ता है। मेडिकल इमरजेंसी भी पलायन का एक कारण है। ऐसे में मेडिकल इमरजेंसी में मरीज को कई किलोमीटर तक डोली या घोड़े की सहायता से प्राथमिक उपचार के लिए ले जाना पड़ता है और अगर मरीज की हालत गंभीर है तो इस स्थिति में उसको नज़दीकी शहर जाना पड़ता है, क्योंकि यहाँ पर हॉस्पिटल नहीं है। अगर हॉस्पिटल हैं तो वहाँ पर आपको डॉक्टर नहीं मिलेंगे। सांप के काटने और गर्भवती स्त्रियों के समय पर उपचार नहीं मिल पाने के कारण हर साल कई लोगों की अकाल मृत्यु हो जाती है। अच्छे स्कूलों का ना होना भी पलायन का एक कारण है। प्राइमरी स्कूलों में हालत और भी ख़राब है। किसी स्कूल में दो बच्चे हैं तो किसी में एक। इस कंपटीशन के दौर में हर कोई माता पिता अपने बच्चों को इंग्लिश मीडियम में पढ़ाना चाहते हैं, परंतु अच्छे स्कूल ना होना और अच्छे टीचर्स का ना होना भी इस पलायन का एक कारण है। मान लीजिए आप केमिस्ट्री जैसे सब्जेक्ट पढ़ना चाहते तो आपको टीचर्स नहीं मिलेंगे। कई बार तो आपको कॉलेज बताते हैं कि आपको कौन सा सब्जेक्ट लेना है, क्योंकि वहाँ पर उसी सब्जेक्ट का टीचर उपलब्ध होता है। ये भी कारण है कि लोग अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए शहरों की ओर पलायन कर रहे हैं। रोज़गार के साधन नहीं होना भी पलायन का कारण है। लोग उत्तराखंड से बाहर जाकर अपने नए पहचान पत्र बनाते हैं और उनके पुराने पहचान पत्र बड़ी संख्या में निरस्त हो रहे हैं, पर राज्य सरकार इस तरफ कोई ध्यान नहीं दे रही। जिन ग्राम सभाओं में पाँच सौ वोटर तक होते थे, आज वहाँ पर केवल बीस से पच्चीस वोटर रह गए। सरकार के कई गलत फैसले इस पलायन का कारण है। जैसे आज़ादी के बाद सरकारों ने तेज़ी से वृक्षारोपण किए और उन्होंने स्थानीय वनस्पति जैसे बांस, देवदार, बुरांस, काफल आदि को न चुनकर बड़ी संख्या में चीड़ के पेड़ों का वृक्षारोपण किया और वनों के स्थान पर ये चीड़ के विशाल जंगलों ने ले ली। चीड़ का एक पेड़ जो कि पचास फीट या उससे भी ऊँचा हो सकता है। इस पेड़ को अधिक पानी की ज़रूरत होती है और इसके पत्ते जिनको स्थानीय भाषा में पिरूल कहा जाता है, ये पिरूल पहाड़ के लिए बहुत घातक साबित हुआ। हर साल फरवरी से मार्च के बीच में चीड़ के पत्ते ज़मीन पर गिरते हैं और अप्रैल में जैसे ही गर्मी आती है तो ये जंगल इस पिरूल के कारण आग की चपेट में आ जाते हैं और इन जंगलों में उगने वाली जो वनस्पति जीव जंतु होते हैं वो नष्ट हो जाते हैं। मतलब कि ये पेड़ किसी अन्य पेड़ को उगने ही नहीं देते और आग लगने से यहाँ पर पहले से ज़्यादा गर्मी होने लगती है। वातावरण में सी ओ टू की मात्रा भी बढ़ जाती है। जो वन्य जीव हैं वो भी गाँव की ओर आ जाते हैं, जिससे स्थानीय निवासी और मवेशियों को अपना शिकार बनाते हैं। कई बार ये जानवर स्थानीय लोगों पर भी हमला, जानलेवा हमला कर देते हैं, साथ ही उनकी फसलों को भी नष्ट कर देते हैं। बंदर और जंगली सुअर वहाँ के किसानों के लिए बहुत बड़ी चुनौती बन गए। आपने अमेज़न के जंगलों में लगी आग के बारे में सुना होगा या फिर अमेरिका या ऑस्ट्रेलिया के जंगलों के बारे में हर साल मीडिया में खबरें आती हैं और कई प्रोजेक्ट चलाए जाते हैं इन जंगलों को बचाने के लिए। पर यह हमारा दुर्भाग्य है कि उत्तराखंड के जंगलों की कोई सुध नहीं लेता है। अब आप कहेंगे कि चीड़ के पेड़ों का पलायन से क्या संबंध है। एक बात जान लीजिए, जो हिमालयन वनस्पति के जंगल हैं वहाँ इन चीड़ के पेड़ों की अपेक्षा ज़्यादा सर्दी रहती है और ये सेब यानी कि एप्पल के बागों के लिए उपयुक्त है। दूसरा, ये पानी का संचय करने में भी समर्थ हैं। जिन स्थानों पर ये वन है वहाँ पर आपको पानी की समस्या भी कम देखने को मिलेगी और साथ ही ऐसे जगहों पर बारिश भी अधिक मात्रा में होती है।
क्योंकि यहाँ पर सिंचाई के साधन नहीं होने के कारण कृषि पूरी तरह से बारिश पर निर्भर करती है। और सबसे महत्वपूर्ण बात ये कि इन जंगलों में आग भी नहीं लगती और वन्य जीव भी फलते फूलते हैं। ये तो थे उत्तराखंड से पलायन होने के कारण। अब बात करते पलायन को कैसे रोका जा सकता है। राज्य सरकार को वहाँ की समस्याओं को ध्यान में रखते हुए पीने के पानी, रोड और मेडिकल जैसी फैसिलिटी पर कार्य करना बहुत ज़रूरी है। टूरिज्म को बढ़ावा देने की ज़रूरत है, जैसे paragliding, skyline walk, bungee jumping को बढ़ावा देने की ज़रूरत है, जो कि पर्यटकों को अपनी ओर आकर्षित करती है, जिससे वहाँ पर्यटन को बढ़ावा मिले और लोगों के लिए रोज़गार के नए अवसर बन सके। धार्मिक स्थलों के लिए नए यातायात के साधनों पर ध्यान दिए जाने की ज़रूरत है। साथ ही सरकार को नई फसलों के बारे में स्थानीय लोगों को जागरूक करने की भी ज़रूरत है, जैसे मछली पालन, पशुपालन, अखरोट, बादाम, आम, कीवी, ड्रैगन फ्रूट, अनाज, अनार आदि की जानकारी देना और तकनीक मुहैया कराना, जैसे कि पेड़ों में ग्राफ्ट के माध्यम से उच्च गुणवत्ता के फलदार वृक्षों को, जो कि कुछ ही सालों में फल देने लगते हैं और बाज़ार में इनकी भारी मांग होती है और अच्छी कीमत भी मिलती है। एसेंशियल ऑयल निकलने की तकनीक स्थानीय लोगों को मुहैया कराकर स्थानीय किसानों के लिए आय के नए स्रोत उत्पन्न कर सकते हैं। लेमन इन स्थानों पर काफ़ी मात्रा में उत्पन्न होता है। एक किलो लेमन ऑयल की कीमत लगभग एक हज़ार से दो हज़ार रुपये तक है। अगर इन किसानों को ये सारी फैसिलिटी दी जाए, इन्हें ये तकनीकें सिखाई जाएँ, तो इससे रोज़गार और आय दोनों में वृद्धि होगी। सच कहूँ तो सरकार से ये उम्मीद करना बेमानी है। मैंने वीडियो के शुरू में कहा था कि संस्कृति को खतरा है। उत्तराखंड में बड़ी संख्या में बाहरी लोग आकर बसने लगे, जिसके चलते लोग अब इसके लिए भूमि अधिग्रहण कानून की मांग कर रहे हैं। पता नहीं सरकार इस ओर क्यों ध्यान नहीं दे रही है, सरकारें आंखें बंद करके क्यों बैठी हैं। इसके लिए शायद वहाँ के स्थानीय लोगों को ही आगे आना पड़ेगा और लोगों को सामने आकर अपनी बात रखनी पड़ेगी। इस बारे में मशरूम गर्ल दिव्या रावत एक मिसाल है, जिन्होंने अपने दम पर अपना नाम रोशन किया है। मशरूम गर्ल दिव्या रावत के बारे में मेरे ब्लॉग sangeetaspen डॉट कॉम पर पोस्ट है, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ, आप उसे पढ़ सकते हैं। ये थी उत्तराखंड की समस्याएं और उनका समाधान। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे जानकारी अन्य लोगों तक भी पहुंच सके। और अगर आपका कोई सुझाव हो तो आप कमेंट के माध्यम से अवश्य बताएं, क्योंकि आपके कमेंट हमें बहुत मोटिवेट करते हैं ऐसी वीडियो बनाने के लिए। उत्तराखंड से संबंधित किसी भी विषय की जानकारी के लिए आप मेरे ब्लॉग sangeeta's pen डॉट कॉम पर विजिट कर सकते हैं। वहाँ पर मैं उत्तराखंड के विषय में समय समय पर लिखते रहती हूँ। Thank you.